सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते खैरियत होंगे। दोस्तों आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं, अगर आप लोग एक्सिस बैंक की C S P I D लेना चाहते हो तो आप लोग जो है बिल्कुल सही वीडियो पे क्लिक किए हो। आज जो है मैं आपको बताऊंगा कि आप जो एक्सिस बैंक की C S P I D कैसे ले सकते हो और एक्सिस बैंक की C S P I D लेने से आपको क्या फ़ायदा होगा और क्या नुकसान होगा। और सबसे पहला जो सवाल आता है कि एक्सिस बैंक की C S P I D आपको कैसे मिलेगी, तो ये तमाम यहाँ पर जो रीज़न है और बहुत सारे लोगों का क्वेश्चन है, तो यहाँ पर जो ये सब सवालों का हम जवाब देने वाले हैं और आपको हम बता देंगे कि हंड्रेड परसेंट आप एक्सिस बैंक की सी एस पी लेके कैसे काम कर सकते हो। एक्सिस बैंक की सी एस पी बिल्कुल आसान तरीके से मिल जाती है, बिल्कुल भी कोई भी लफड़ा नहीं होने वाला है। दोस्तों इस वीडियो को देखिए तो हंड्रेड परसेंट हम वादा करते हैं आपसे कि आपको जो एक्सिस बैंक की सी एस पी I D मिल जाएगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है, पसंद आने पर इस वीडियो को लाइक करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि इसी तरीके की इन्फॉर्मेटिव वीडियो आपको मिलती रहे। चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं एक्सिस बैंक की C S P I D आप लोग कैसे ले सकते हैं और कैसे अप्लाई करना है। ठीक है, तो गाइस हम सबसे पहले जान लेते हैं कि एक्सिस बैंक की अगर आप लोग C S P I D लेना चाहते हो तो उसके लिए डॉक्यूमेंट क्राइटेरिया क्या है, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जो एक्सिस बैंक के साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं। सबसे पहले हम कुछ प्राइवेट कंपनी के बारे में बात कर ले जो एक्सिस बैंक की C S P I D provide करवाते हैं। ठीक है, और क्या ये प्राइवेट कंपनी जो C S P I D provide करवाते हैं इससे लेने में कोई फायदा है या नुकसान है, तो हम आपको बता देते हैं। देखिए दोस्तों, जैसा कि अभी जो है जानते होंगे आप लोग कि एक्सिस बैंक की जो C S P I D है वो यहाँ पे बिजी नेक्स्ट कंपनी भी दे रही है और यहाँ पे स्पाइस मनी, पेनियर वाई और रापी पे, बहुत सारी ऐसी अदर कंपनी है दोस्तों जो आपको एक्सिस बैंक का current account, saving account open करने का सुविधा यहाँ पे अवेलेबल करवा रहा है। लेकिन देखिए दोस्तों, क्या इनकी जो है सी एस पी लेने से कुछ फायदा है या नहीं है, तो हम सबसे पहले बात करते हैं स्पाइस मनी, पेनियर वाई और रापी पे और बाकी बिजी नेक्स्ट कंपनी जो एक्सिस बैंक की C S P I D provide करवाते हैं। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले ये तीनों चारों कंपनी जो भी है इसमें जो है आप लोग बायोमेट्रिक से यहाँ पर जो है आप बिल्कुल भी किसी का अकाउंट ओपन नहीं कर सकते। एक्सिस बैंक के अंदर सिर्फ आधार ओ टी पी के माध्यम से आप लोग जो है यहाँ पर अकाउंट को ओपन कर सकते हो और वीडियो के वाई सी से एक्सिस बैंक के अंदर किसी भी ग्राहक का आप यहाँ पर जो के वाई सी करवा सकते हैं। तो यहाँ पर तो ये प्राइवेट की तरीके से आप लोग काम कर सकते हैं। तो इससे अच्छा आप लोग काम करिएगा तो इसमें आपको कमीशन कितना देते हैं, पचास सौ रुपये साठ रुपये कमीशन ही मिलता है एक अकाउंट ओपन करने पे। ठीक है, तो इससे अच्छा हम समझते हैं कि वन कोड है और यहाँ पे ग्रोमो एप्लीकेशन है और यहाँ पे बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन है, बैंक साथी है जो इससे अच्छा कमीशन दे देती है। उसमें भी आपको जो आधार ओ टी पी के माध्यम से अकाउंट किसी भी कस्टमर का खुलवा दीजिए और यहाँ पर जो आप वीडियो के वाई सी कर दीजिए, उसका जो चार्ज होता है वो आप ले लीजिए। तो ये जो सी एस पी का मतलब इसका नहीं होता है। हम आपको जो बताते हैं ये सी एस पी आपको कैसे मिलेगा, जो आप अंगूठा से अकाउंट ओपन कर सकते हैं आधार कार्ड से, वो भी तीनों अकाउंट बायोमेट्रिक से जो है यहाँ पे सेविंग अकाउंट, करंट अकाउंट और बच्चों का जो अकाउंट होता है वो आप कैसे ओपन करिएगा ये हम बताने वाले हैं। इस वीडियो में बने रहिए। देखिए दोस्तों, एक्सिस बैंक की अगर आप लोग सी एस पी I D लेते हैं तो सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट क्राइटेरिया क्या होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, ईमेल I D होना चाहिए और आई बी एफ का सर्टिफिकेट होना चाहिए। ठीक है, एक मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी होना चाहिए और आपके पास जो मोबाइल नंबर होना चाहिए, ईमेल आईडी होना चाहिए और आप जो है यहाँ पर जो है आपके पास एक लैपटॉप होना चाहिए। लैपटॉप के बाद दोस्तों यहाँ पर क्या आता है दूसरा रीज़न, जो आपके पास इंटरनेट कनेक्शन और एक प्रॉपर सेटअप होना चाहिए जहाँ पे आप लोग सीएसपी को डिज़ाइन करोगे, ठीक है। एक रूम होना चाहिए प्रॉपर, या आपकी कोई शॉप हो सकती है या कोई सी भी ऐसी जगह जहाँ पे आप लोग सेटअप कर पाओ, तो वो सब कुछ आपके पास होना चाहिए। और यहाँ पे कितना खर्चा आएगा, तो यहाँ पर देखिए मैक्सिमम आपका दस हज़ार रुपये खर्चा आएगा और दस हज़ार रुपये खर्चा करने के बाद आप लोग C S P I D Axis bank की यहाँ पर जो मर्चेंट और ग्राहक सेवा जो केंद्र होती है वो आप लोग ले सकते हैं। तो हम यहाँ पे सिंपल सी प्रोसेस आपको बताते हैं, ठीक है। हंड्रेड परसेंट आपसे हम वादा करते हैं कि ये वीडियो के बाद जो आप ये जो कोशिश करिएगा, देखिए कोई सी भी चीज़ लेने में या हासिल करने में आपको थोड़ी सी मेहनत करनी ही पड़ेगी। जब तक आप मेहनत नहीं करते हो तब तक आपको नहीं मिलेगा वो चीज़, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए दोस्तों, अगर आप लोग को एक्सिस बैंक की सीएसपी आईडी चाहिए तो आप लोग को जो है यहाँ पे जो है नज़दीकी जो भी ब्रांच है एक्सिस बैंक का, ठीक है, वहाँ पे आपको जाना है। अपने सिटी के अंदर हो सकता है, आपके विलेज के अंदर हो सकता है या आपके स्टेट के अंदर हो सकता है। तो आप लोग पहले पता करिए कि एक्सिस बैंक की जो है यहाँ पर ब्रांच कहाँ पर है और ब्रांच पता करने के बाद वहाँ पर आप लोग जाइए एकदम शांत तरीके से, कोई भी घबराने की बात नहीं है। पहले वहां पर जाइए, उनके जो मैनेजर हैं, ठीक है, मैनेजर जो होते हैं एक्सिस बैंक के अंदर, उनसे पहले बात करिए कि सर ऐसी ऐसी यहाँ पर जो बात है, मैं जो है एक ग्राहक सेवा केंद्र खोलना चाहता हूँ और एक्सिस बैंक के साथ मैंने यहाँ पे फैसला लिया है कि इसके साथ जुड़ के काम करूँ। तो आप जो है मैनेजर को जब ये बात बोलिएगा तो वो जो है आपको कुछ यहाँ पर जो है यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन होती है वो आपको समझाएंगे और थोड़ा जो है दो तीन दिन चार दिन आप जो है बोलना ही पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि आप जो है कोशिश करिएगा तभी आपको सीएसपी आईडी मिलेगी। तो आप ब्रांच में जाइएगा और वहां पर बात करिएगा और जो मैंने डॉक्यूमेंट क्राइटेरिया बताया है वो आप उसको बताइएगा और वो लोग जो मांगेंगे उसके बाद जो है आपको एक C S P I D hundred percent जो है मिल जाएगा यहाँ पे। लेकिन जो आपको कोशिश करनी होगी, आपको ब्रांच जाना होगा। यहाँ पर जो है जो भी प्राइवेट कंपनी आपको दे रही है सीएसपी, इसका लेने से कोई फायदा नहीं है। बायोमेट्रिक से बहुत सारे लोग जो है अकाउंट ओपन करते हैं, ऐसा ही अकाउंट ओपन होता है, इसी का मतलब सीएसपी होता है। नहीं तो यहाँ पे प्राइवेट कंपनी क्या कि वेबसाइट पे भी एक्सिस बैंक के जाके या किसी भी बैंक के वेबसाइट पे जाके रजिस्टर करके और ईमेल आईडी मोबाइल नंबर डाल के और यहाँ पे आधार ओटीपी के माध्यम से अकाउंट आप खोल सकते हैं, अच्छी खासी कमीशन भी मिल जाती है यहाँ पे थर्ड पार्टी एप्लीकेशन से, ठीक है। एफिलिएट मार्केटिंग वाला ये काम हो गया। तो ऐसा नहीं करना, आपको सीएसपी चाहिए प्रॉपर तो आप बैंक के पास जाइए, आपको हंड्रेड परसेंट एक सीएसपी आईडी मिलेगा। तो उम्मीद करते हैं ये जानकारी समझ में आई होगी आपको। अगर समझ में आई तो इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि ऐसा इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे। तब तक के लिए take care and bye bye friend.